हेलो बच्चों, परी कथाएं तो आपने बहुत सी सुनी होंगी, लेकिन आज जो परी कथा मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, वो बहुत स्पेशल है, तो आईए सुनते हैं आज की हमारी कहानी मोम की जलपरी सोनु मोनु के पिता मोम के पुतले बनाते थे, एक दम सजीव, इतने सजीव कि नजदीक से कोई ये भी नहीं पहचान पाए कि ये असली है इनसान या नकली सोनु मोनु को सागर के तट पर गेंद खेलने में बड़ा मज़ा आता था, एक शाम उनकी गेंद पानी में चली गई, उन्हें तैरना नहीं आता था, अगले दिन वे दूसरी गेंद लेकर तट पर पहुँचे, वहाँ एक पेंड था, उस पेंड के नीचे उन्हें उनकी पुरानी की इंदरक्की हुई वापस मिल गई, उन्हें पढ़ा आश्चरे हुआ, कि आखिर ये कैसे हो गया, उस दिन खेलते खेलते उनकी दोनों गेंदे बारी बारी से पानी में चली गई, उन्हें अपनी लापरवाही पर बहुत गुस्सा आ रहा था, वे घर वापस आ गई, नई केंद के लिए अब उनके पास पैसे भी नहीं बचे थे, अगली शाम वे उदास मन से खाली हां तट पर आए, लेकिन ये क्या, उनके आश्चरे का ठिकाना ही नहीं रहा, जब उन्होंने देखा कि उसी पेड़ के नीचे उनकी दोनों गेंदे रखी हुई है, व उस दिन भी उन्होंने ऐसा ही किया, यानि खेल खेल में दोनों गेंदे फिर अपने तरीके से पानी में डाल दी, उनकी दोनों गेंदे फिर सागर में जा पहुँची, हलका सा अंधेरा हो गया था, तो दोनों भाई एक जाड़ी की ओट में छिप गए, थोड़ी देर में उन्होंने देखा कि सागर में से एक जल परी निकल आई और पानी पर चलने लगी, अचानक दोनों उसे देखका ठिटक गए, सोचने लगे वो सपना देख रहे हैं या ये कोई हकीकत है, अचानक उस जल परी ने उन दोनों गेंदों को उठाया और पेन के नीचे रख दिय ऐसा करके वो वापस जाने लगी, तभी सोनू मोनू हक्के बक्के रह गए, जब जल परी सागर के भीतर पानी में वापस जाने के लिए उतरने लगी, तभी सोनू मोनू जाड़ी से निकल कर बाहर आए और जोड जोड से जल परी को आवाजे लगाते हुए बोले, जल परी रुको जलपरी रुको जलपरी लोटकर सोनों और मोनू के पास वापस आ गई दोनों को अपनी आखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था तभी जलपरी बोल पड़ी तुम दोनों बहुती प्यारे बच्चे हो मैं हर शाम तुमारा खेल देखने आती हूँ मेरे पास बहुत स आना नहीं अब तो जलपरी रोज उनके पास आने लगी जलपरी तरह-तरह के उपहार लाकर उन्हें देती एक दिन जलपरी ने बताया कि सागर में उसका एक बड़ा अशा महल है और उस महल में वो अपनी रानी मा के साथ रहती है वहाँ कई और जलपरीयां भी है और वे जुलकर खूप मज़े करती हैं जल परी ने बच्चों को एक जादुई छणी देते हुए कहा तुम दोनों इस छणी के सहारे आसानी से हमारे महल में आ जा सकते हो कभी जरूर आना तुम्हारा हम स्वागत करेंगे एक शाम सोनू और मोनू सागर के तट पर गेन खेलते खेलत अचानक ठक गए बहुत इंतदार करने पर भी जल परी नहीं आई उसके बाद तो कई शामे निकल गई लेकिन जल परी उनका खेल देखने के लिए नहीं आई सोनू और मोनू को लगने लगा कि जल परी जरूर किसी संकट में है उन्होंने उसकी मदद करने का निश्चे किया अगले दिन सोनू और मोनू जादूई छणी लेकर सागर के पानी में उतर गए थोड़ी गहराई में नीचे जाने के बाद उन्हें जल परी का महल दिखाई देने लगा अंदर जाकर उन्होंने देखा वहां तो चारों और सन्नाटा था वहां कोई दिख नहीं रहा था दोनों महल में गुसे वहां मुख्य कक्ष में उन्होंने जो देखा उसे देखकर उनकी आँके खुली की खुली रह गई वहां तो कुछ राक्षस हो रहे थे वे समझ गए क जरूर महल में राक्षसों का हमला हुआ है राक्षसों ने जलपरी और दूसरी परियों को कैद कर लिया होगा दोनों सावधानी से आगे बढ़ने लगे वहाँ पर एक तहखाना था तहखाने में सीडियां बनी थी दोनों भाई सीडियों से नीचे उतर गए वहाँ कई कमरे थे तभी एक कमरे से किसी के कराहने की आवाजे सुनाई देने लगी खिड़की से जाग कर उन्होंने कमरे में देखा तो सच्मुच महाँ जलपरी और मापरी कैद थी सोनू और मोनू को देखकर जलपरी खिड़की के पास आ गई और रोते हुए उसने उन्हें सारी बातें बता दी उसने उन्हें बताया कि एक बहुत बड़े राक्षस ने उन्हें कैद कर रखा है वो माया भी है और उसके पास राक्षसों की एक बड़ी सेना भी है बच्चों ने जलपरी से पूछा कि वो कैसे उसे कैसे चुड़ाएं उसके बारे में और भी कुछ उन्हें बताये वो तभी जलपरी बोली रोज शाम को राक्षस हमारा बोजन लेकर यहां आता है उस समय कमरा खुला रहता है राक्षस बोजन के समय हमें लगातार देखता रहता है लेकिन वह बीच में एक मिनट के लिए चपकी भी लेता है उस समय हम भाग तो सकते हैं मगर नीन खुलते ही वा हमें पकड़ लेगा और फिर कैद कर देगा एक मिनट का समय इतना कम होता है इतने कम समय में हम महल और सागर से बाहर नहीं निकल सकते सोनू और मोनू वापस अपने घर आ गए और उन्होंने अपने पिता को जलपरी और परी मा की पूरी बात बताई उनके पिता ने कहा तुम दोनों जलपरी और परी मा के रूपरंग और कतकाटी के बारे में मुझे विस्तार से बताओ मैं हूबहू उनके जैसे मोम के पुतले बना दूँगा फिर तुम उनकी मदद कर सकोगे दोनों ने जलपरी और परी मा के बारे में बताया तो उनके पिता ने बिल्कुल उनके जैसे मोम के पुतले बना दिये अगली शाम सोनू मोनू पुतले लेकर तैखाने में कमरे के किनारे छुप कर बैठ गए तभी राक्षस आया उसने भोजन की थाली रखी और जलपरी तथा परी मा को एक टक देखने लगा तब जलपरी ने कहा हमें भूख नहीं है इस पर राक्षस गुस्सा हो गया परन्तु इस बीच राक्षस को जपकी आ गई मौका पाकर जलपरी और परी मा कमरे से बाहर आ गए सोनू और मोनू ने जट से उनके इस्थान पर मोम के पुतले रख दिये एक मिनट पात राक्षस की जपकी तूटी तो सामने मोम की परीयों को देखकर उसे जरा भी शक नहीं हुआ क्योंकि वो मोम की परीयां बिलकुल असली परीयों जैसी लग रही थी शाम के समय सभी राक्षस सो रहे थे सोनू मोनू और जलपरियां सागर से बाहर आने में सफल हुए उन्हें कोई भी परिशानी नहीं हुई वे जल्दी ही सागर के तट पर आ गए तब जलपरी ने कहा आगे एक जगापन नदी की धारा उल्टी दिशा में बैती है अगर हम वह धारा मोड़ दे तो राक्षसों का जादू तूट जाएगा और वे खत्म हो जाएंगे और हम जलपरियां मुक्त हो जाएंगी सोनू और मोनू एक बड़ी नाव ले आए उसे धारा के पास लगा दिया धारा की दिशा बदल गई तभी सागर में जोरों से लहरे उठने लगी राक्षसों के चीतकारों की आवाजें कुझने लगी और कुछी देर में सब कुछ शान्त हो गया तो इस तरह राक्षसों का अंत हो गया इसके साथ ही सभी जलपरियां मुक्त हो गई जलपरी और परीमा सागर में वापस जाने लगी तबी सोनू दोड़कर जलपरी के पास गया और उसने कान में कहा जलपरी हमारा खेल देखने के लिए आना मत भूलना इस पर जलपरी ने कहा तुम बच्चों ने हमारी मदद की है हम ये कभी नहीं बूलेंगे अपनी मा के साथ खुशी खुशी वापस चली गई तो ये थी एक जलपरी और मोम की परियों की कहानी अके बाई